क्या होगा यदि कोई व्यक्ति बराबर वोट लेके आ जाता है? क्या होता है यदि कहीं पर दो चुनाव लड़ने वाले कैंडिडेटों को समान इक्वल वोट मिल जाते हैं? क्या होता है अगर कोई एक पर्सन दो जगहों से चुनाव जीत के आ जाता है? ऐसे कई सारे क्वेश्चंस जो आप सबके दिमाग में आते हैं, उन सब का आंसर आज आपको इस वीडियो में मिलेगा। इसका पहला पार्ट जो हम पहले देख चुके हैं, आज इसका दूसरा पार्ट। किसी अपराधी के चुनाव लड़ने पर कुछ प्रतिबंध हैं कि जब तक उसकी सजा पूरी नहीं हो जाती है उसके बाद 6 साल तक वो चुनाव नहीं लड़ सकता। क्या ऐसी कोई प्रतिबंध, इस प्रकार का रिस्ट्रिक्शंस किसी वोटर पर भी है, मतदाता पर भी है? लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के सेक्शन 11A में स्पष्ट लिखा हुआ है कि ऐसा कोई व्यक्ति जिसे सीआरपीसी के अंतर्गत सेक्शन 175 के अंतर्गत अगर सजा मिली हुई है, उसे उस अपराध के लिए दंडित किया गया है। ये जो अपराध हैं इसमें जो सेक्शन में दिए गए हैं, मैं आपको बताऊं ये गंभीर किस्म के अपराध हैं, तो उसको डिटेल में ना जाते हुए ऐसा समझ लो कि अगर उसको गंभीर किस्म के सजा मिली हुई है तो वो व्यक्ति जब तक उसकी सजा पूरी नहीं हो जाती और सजा पूरी होने के 6 साल के बाद तक वोट भी नहीं दे सकता, यानी किसी भी चुनाव में वोट नहीं दे सकता, चाहे वो पंचायत का हो, चाहे लोकसभा का, चाहे विधानसभा का हो। तो जो रिस्ट्रिक्शंस चुनाव लड़ने पर हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस वोटर के ऊपर भी हैं। इसके बाद इलेक्शन जो होते हैं, अभी आप देख रहे हो कि इलेक्शन चल रहे हैं, तो इस इलेक्शन के कार्यों को पूरा कराने के लिए प्रशासनिक मशीनरी कहाँ से आती है? इसके लिए जो ऑफिसर रहते हैं वो कौन से ऑफिसर रहते हैं? क्या ये सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं, क्या ये स्टेट गवर्नमेंट के हैं, इनका कौन मॉनिटरेशन करता है, उसका भी आंसर हम देखते हैं। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो भी ये निर्वाचन संबंधी कार्य होंगे तो इसमें जो निर्वाचन अधिकारी, जो इसमें returning officer, assistant returning officer, मतदान अधिकारी, प्रेक्षक, ये जो कुछ भी बनाए जाएंगे तो इन सब के लिए जो अधिकारी होंगे, अगर केंद्र सरकार के पास हैं तो केंद्र सरकार उपलब्ध कराती है और राज्य सरकार के अधीन आते हैं तो राज्य सरकार के अधिकारी आते हैं। यानी कि जब आप सुनते हैं कि आचार संहिता लगी हुई है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग गया है, यानी इलेक्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, तो फिर ये सारे के सारे अधिकारी इलेक्शन कंडक्ट होने तक किस अथॉरिटी के अंतर्गत माने जाते हैं? ये इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत माने जाते हैं, यानी ये प्रतिनियुक्ति पर चले जाते हैं इलेक्शन कमीशन के पास। जब इलेक्शन कार्य पूरा हो जाता है तो जहां जैसे थे उस जगह ये वापस आ जाते हैं। ये होता है इनको पूरी मशीनरी मिलने का सिस्टम। तो प्रतिनियुक्ति यानी डेपुटेशन हो गया पर्टिकुलर चुनाव कंडक्ट होने की डेट तक, ठीक। तो वो ऐसे सारा चुनाव यहाँ निर्वाचन संपन्न होता है। इस दौरान उनके खिलाफ कोई भी डिसिप्लिनरी एक्शन लेना है, उनका ट्रांसफर करना है, उनकी पोस्टिंग करनी है, उनको लीव देना है, ये सारे के सारे पावर इलेक्शन कमीशन के पास होते हैं। या स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकती। अगला क्वेश्चन आता है कि इलेक्शन लड़ने वाले का नामांकन या नॉमिनेशन का जो तरीका क्या होता है। अभी आप देखोगे कि जो 3 चरणों में मतदान हो गया है, अलग अलग स्टेप में डेट डिक्लेयर होती है कि अब यहाँ पर नामांकन नॉमिनेशन किए जा सकते हैं। वो प्रोसेस क्या है तो उसको भी बहुत शॉर्ट में समझ लो कि जो कैंडिडेट चुनाव लड़ना चाहता है उसके लिए क्या शर्तें होंगी, प्रीवियस वीडियो में आप देख सकते हैं। अब उसको जब ये नामांकन की डेट फिक्स हो जाती है तो चुनाव लड़ने के लिए अपना एक नामांकन फॉर्म परचेज करना पड़ता है और उस परचेज करने के बाद उसमें सारी जानकारियां भरने के बाद इसे जमा कराना पड़ता है। एक पर्टिकुलर डेट होती है, उसमें जमा हो जाते हैं फॉर्म। फिर जितने भी फॉर्म आए, जैसे मान के चलो एक लोकसभा क्षेत्र से 15 या 20 लोगों ने वहां पर चुनाव लड़ने की इच्छा, कुछ राजनीतिक दल राष्ट्रीय उनके प्रत्याशी होते हैं, कुछ प्रादेशिक होते हैं, कुछ इंडिपेंडेंट होते हैं जिनको किसी पार्टी का समर्थन नहीं होता है, तो वो सभी वहां पर अपना नामांकन भर देते हैं। Then उसके बाद फिर उन्हें कुछ समय दिया जाता है, जिसे नाम वापसी के नाम से जानते हैं कि कोई कैंडिडेट चाहे तो अपना नाम विड्रॉल कर सकता है। अब नाम वापसी की जब डेट निकल जाती है तो उसके बाद उन सारे जितने भी एप्लीकेशंस आए थे उनकी स्क्रूटनी की जाती है, यानी उनकी जांच की जाती है, जहां उनके जो डॉक्यूमेंट हैं वो पूरे हैं, जो कंडीशंस हैं उनको पूरा फुलफिल करते हैं या नहीं। उसके बाद जो वैलिड एप्लीकेशंस मिलते हैं तो फिर फाइनल वो लिस्ट पब्लिश की जाती है कि अब इतने लोग चुनाव लड़ेंगे और जितने कैंडिडेट बचते हैं उस हिसाब से ईवीएम में उनके नाम, उनके सिंबल, ये सब चीजें दी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्शन के दौरान रेडियो, दूरदर्शन, केबल या इन पर प्रचार के लिए क्या तरीके होते हैं? तो इसके लिए भी लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 सेक्शन 39A में लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो राजनीतिक दल रहते हैं उनको टेलीविजन नेटवर्क या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर प्रचार के लिए अवसर मिलता है। अब चूंकि आप समझो दूरदर्शन या रेडियो ये चूंकि सरकारी संस्थाएं हैं, सरकार के अधीन होती हैं, तो यहाँ पर उनको टाइम स्लॉट दिया जाता है कि कौन कितनी देर तक अपना यहाँ प्रचार कर सकता है। तो ये इसके तरीके से किया जाता है। पहले लोग दूरदर्शन देखते थे, रेडियो सुनते थे, तो उसमें जो राष्ट्रीय स्तर के नेता थे वो अपना मैनिफेस्टो, अपनी नीतियां उनको जनता को बताते थे। अब दूसरे तरीके आ गए हैं, जैसे कोई मल्टीमीडिया से करना चाहता है, सोशल मीडिया से करना चाहता है, तो सोशल मीडिया पर ये टाइम का अलॉटमेंट इलेक्शन कमीशन डिसाइड नहीं करेगा कि फेसबुक पर कौन कितनी देर प्रचार करेगा, वो बात नहीं है। यहाँ बात होती है कि वो सरकार के अधीन जो प्रचार माध्यम है उनके लिए क्या तरीका होगा। और ये जो प्रचार किया जाएगा ये वोटिंग के 48 आवर के पहले पूरी तरीके से बंद कर दिया जाता है। यानी कि अगर वोटिंग है जिस डेट में, तो उसके 48 घंटे पहले सभी तरीके का प्रचार पूरी तरीके से बंद कर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जनरली आता है कि मान के चलो वोटिंग से पहले जो चुनाव लड़ने वाले कैंडिडेट हैं उसमें से किसी की मौत हो जाती है तो फिर क्या होगा। तो यहां पर ये एक्ट कहता है सेक्शन 52 कि अगर ऐसे व्यक्ति की मौत होती है जो किसी राजनीतिक दल के द्वारा खड़ा किया गया है, यानी पॉलिटिकल पार्टी का कैंडिडेट है और उसकी मौत हो जाती है, तब क्या होगा। अब मौत होती है कब होती है कि जब मौत हो गई, यानी उसकी मौत के पहले उसने अपना फॉर्म फिलअप कर दिया, फॉर्म फिलअप करने के बाद नाम वापसी की डेट भी निकल गई, स्क्रूटनी हो गई और फाइनल रिपोर्ट पब्लिश हो गई है कि ये कैंडिडेट हैं जो चुनाव लड़ सकते हैं। उसके बाद यदि उसकी मौत होती है तो निर्वाचन अधिकारी उस जगह होने वाले चुनाव को स्थगित कर सकता है और यहाँ ऑप्शन उपलब्ध कराया जाएगा राजनीतिक दल को कि वो उस स्थान पर अपने किसी दूसरे व्यक्ति को वहां पर इलेक्शन फाइट करने के लिए आगे भेज सकती है। तो उस जगह जहां पर ये इलेक्शन रोका जाता है उसके चुनाव बाद में होते हैं। तो ऐसा भी होता है। कारण है इसका कि जब ये जो इलेक्शन के नाम फाइनलाइज हो जाते हैं उसके बाद ईवीएम में इनके नाम आ जाते हैं, सारी चीजें डॉक्यूमेंट में होती है, तो फिर से उनको अमेंड करना पड़ता है। तो ये सारी चीजें आती हैं। ये किसके लिए क्लॉज है? ये सिर्फ है मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के लिए, यानी जो रजिस्टर्ड पार्टी होती है उनके कैंडिडेट के लिए। अगर कोई निर्दलीय व्यक्ति उसकी मौत हो जाती है तो प्रोसेस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, वो प्रोसेस फिर according to rule, according to time चलता रहेगा।
अगला क्वेश्चन जो हम लोगों के दिमाग में आता है, क्या होगा यदि चुनाव लड़ने वाले कैंडिडेट को इक्वल वोट मिल जाते हैं? हम मान के चलें कि दो लोग चुनाव लड़ते हैं, दोनों में मैच टाई हो गया, तब क्या होगा? दो से ज़्यादा लोग भी हैं और उनको इक्वल वोट मिल जाते हैं, तब क्या प्रोविजन है? क्या फिर से री इलेक्शन होगा? क्या किया जाएगा? तो फिर इसके लिए भी जन प्रतिनिधित्व अधिनियम में सेक्शन 53 में यहाँ लिखा गया है कि ये जो चुनाव की प्रक्रिया तब की जाती है जब एक से ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं। एक अगर कहीं पर एक ही कैंडिडेट है, दूसरा कोई नहीं है, तो फिर वो इलेक्शन नहीं कराया जाएगा, वो वहां पर विनर हो जाएगा, यानी इसे बोलते हैं निर्विरोध। जब एक से ज्यादा कैंडिडेट हुए, वोटिंग हुई, वोटिंग होने के बाद इक्वल वोट आने की स्थिति में डिसीजन किया जाता है लॉटरी सिस्टम से। लॉटरी सिस्टम के द्वारा फिर जो भी, जैसे दो कैंडिडेट थे तो जिसके नाम की पर्ची डलेगी वो ऐसा मान लिया जाता है कि एक वोट से चुनाव जीत गया है। क्या होगा यदि कोई व्यक्ति लोकसभा और राज्यसभा दोनों के चुनाव जीत जाता है? यानी ऐसी सिचुएशन समझ लो कि जनरली होता यह है कि लोकसभा के चुनाव होते हैं, उसी दौरान राज्यसभा की कोई सीट के चुनाव हो रहे हैं। अगर कोई पर्सन दोनों इलेक्शन को जीत जाएगा तब क्या होगा, उसको कौन सी सीट छोड़नी पड़ेगी या दोनों का मेंबर रहेगा, इसको भी हम समझते हैं। जब कोई व्यक्ति दोनों सदन का चुनाव जीत जाता है और उसने जीतने के बाद किसी भी हाउस की मेंबरशिप नहीं ली है, तो फिर उसे अपने एक साइन करके सूचना देनी पड़ती है 10 दिन के अंदर कि वो लोकसभा का मेंबर रहना चाहता है या राज्यसभा का, दोनों का मेंबर नहीं रह सकता, उसको एक स्थान से रिजाइन करना ही पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है जो एक पिछले वीडियो में कमेंट किया था पूजा व्यास जी ने, उनसे ही संबंधित है कि उनका पूछना था कि क्या कोई व्यक्ति राज्यसभा का मेंबर है, मेंबर रहते हुए लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है। हम इस क्वेश्चन को और ब्रॉड करते हैं कि अगर कोई व्यक्ति पहले से लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य है, उसके बाद यदि वो दूसरे सदन का सदस्य चुना जाता है तो क्या होगा। ऐसी स्थिति में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 का जो सेक्शन 69 है वो स्पष्ट रूप से कहता है जो व्यक्ति संसद के एक सदन के सदस्य पहले से हैं और दूसरे सदन के सदस्य निर्वाचित हो जाते हैं तो फिर वो जिस दिन दूसरे सदन यानी यदि लोकसभा का सदस्य और राज्यसभा का चुनाव जीत गया है तो फिर जिस दिन चुनाव जीता है उस दिन से वो राज्यसभा का मेंबर माना जाएगा, लोकसभा का जो है उसकी सीट वैकेट मानी जाएगी, खाली मानी जाएगी। और ऐसी स्थिति में यदि वो राज्यसभा का पहले से सदस्य है, अब लोकसभा का स्थान मतलब लोकसभा का चुनाव जीत जाता है, तो फिर जिस दिन ये चुनाव जीतता है उस दिन से राज्यसभा की सीट उसकी खाली हो जाती है और वो अब लोकसभा का मेंबर माना जाता है। एक व्यक्ति एक समय में दोनों हाउस का मेंबर नहीं रह सकता, उसको एक सीट अपनी खाली करनी पड़ेगी। अगर वो नहीं करता है तो जो वो चुनाव जीत के आया है वही सीट उसके पास रहेगी और दूसरे हाउस की सीट उसकी समाप्त हो जाएगी। जैसे कि पूजा व्यास जी ने आगे बताया था कि जबलपुर से विवेक तनखा जो कांग्रेस के नेता हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं और लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। तो यदि ये लोकसभा का चुनाव जीत जाते हैं तो अब ये लोकसभा के मेंबर हो जाएंगे, राज्यसभा का स्थान इनका वैकेट हो जाएगा, रिक्त हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति दो स्थानों से चुनाव लड़े और दोनों पर जीत जाए तब क्या होगा? भारत में वर्तमान में एक व्यक्ति दो लोकसभा क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता है। जैसे पिछली बार नरेंद्र मोदी वाराणसी और गुजरात में दो सीटों से चुनाव लड़े थे, ऐसे ही इस बार राहुल गांधी एक अमेठी और दूसरा केरल में वायनाड, वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। अब मान के चलो कि किसी कैंडिडेट को इन दोनों सीटों पर विजय प्राप्त होती है, तब ऐसी स्थिति में क्या होगा? क्या वो दोनों का सांसद माना जाएगा या दोनों सीटें उसकी चली जाएगी? इस एक्ट का सेक्शन 70 वो कहता है कि किसी भी दो सीटों का अगर वो चुनाव जीत जाता है, जैसे लोकसभा के दो स्थान से चुनाव जीत जाता है, तब उस व्यक्ति ने अगर एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर निर्वाचन आयोग या उनकी किसी अथॉरिटी को सूचना नहीं दी है तो फिर उसके दोनों स्थान जो होते हैं वो खाली हो जाते हैं। यानी उसको अपनी एक सीट छोड़ने के संबंध में इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है। इंफॉर्मेशन नहीं देगा तो फिर उसके वो सभी स्थान खाली माने जाएंगे। सो दोस्तों, ये थे इलेक्शन से संबंधित कुछ और क्वेश्चंस जिनका जवाब आज दिया गया। और आप जो क्वेश्चन है जिनके आंसर आप चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में जाएं और अपने क्वेश्चन वहां पर लिखें, हम उन सारे क्वेश्चनों का रिप्लाई करेंगे। ये वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो लाइक करें, आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर सकते हैं। ऐसे वीडियो और उसके अपडेट आपको मिलते रहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.